नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है ज्योतिष के अनुसार मोटापा। क्या मोटापा बार-बार आपके शरीर पर आता है? आप कई प्रकार की डाइट का प्रयोग करते हैं, आप अपने भोजन का संतुलन बनाए रखते हैं, फिर भी ये मोटापा जो है आपको बहुत परेशानी देता है। और कई बार कई ऐसी कन्याएँ होती हैं जिनके विवाह में विलंब होता है, परंतु उन पर जो है मोटापा भी हावी होता है। तो ये एक ग्रह है जो आपको बहुत ज़्यादा परेशान करता है। इस ग्रह के कमज़ोर होने पर आपको समाज में जहाँ शर्मिंदगी उठानी पड़ती है, वहीं कभी भी आपके अपने गुरुओं से नहीं बनती है। जी हाँ, आप अगर इस ग्रह से परेशान होंगे तो आपके गुरुओं से आपकी कभी नहीं बनेगी। समाज में समय-समय पर आपका तिरस्कार होगा। वहीं अगर ये कन्याओं की कुंडली में या कन्याओं पे प्रभाव देता है तो उनके विवाह में विलंब होता है तथा साथ ही साथ उनके मोटापे का मुख्य कारण जो है ये माना जाता है। अब यहाँ पर ये बताना भी ज़रूरी होगा, कई लोग कहेंगे ये अंधविश्वास है, परंतु ज्योतिष विद्वान कहते हैं व्यक्ति के जीवन में आ रही सभी प्रकार की समस्याएँ किसी न किसी ग्रह के अशुभ प्रभाव से ही होती है। हम किस प्रकार हंसते हैं, हम किस प्रकार रोते हैं, यहाँ तक कि हमारे नाखून, हमारे बाल, हमारी आंखें, अगर आप किसी योग्य ज्योतिष के पास जाकर बैठते हैं तो वो आपको बिना आपकी कुंडली को देखे हुए भी बता सकता है कि आपके लग्नेश का स्वामी कौन है या किस ग्रह के प्रभाव से आप इस समय पर, अ, जूझ रहे हैं या कौन सा ग्रह जो है बहुत ज़्यादा आपको शुभता दे रहा है। तो आज जो है आपको बता देते हैं बृहस्पति ग्रह, जो कि बहुत बड़ा कारक होता है हमारी पढ़ाई लिखाई, हमारे ज्ञान, हमारे आध्यात्म तथा ये कहीं ना कहीं हमारे मोटापे का भी कारण होता है। हम जो है बहुत सुंदर दिखना चाहते हैं, लेकिन कमज़ोर बृहस्पति से सेहत जो है बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। अधिकतर मोटे लोग जो हैं बृहस्पति के अशुभ प्रभाव से ग्रस्त होते हैं, इसीलिए इनका वज़न जो होता है नियंत्रण से बाहर होता है। यहीं अगर आप में से कुछ लोगों ने पुखराज धारण किया है, अगर आपको पुखराज सूट नहीं करता है तब भी आप धीरे-धीरे मोटापे की ओर अग्रसर होने लगते हैं। आप देखेंगे जिन भी व्यक्तियों ने पुखराज पहना होगा, 99% जो व्यक्ति होंगे वो मोटापे से ग्रस्त होंगे। उनके गले में जो है उन्हें प्रॉब्लम्स होंगी, उनके पेट में जो है उन्हें प्रॉब्लम्स होंगी। जो प्रॉब्लम्स होती हैं हमारे गैस के कारण होती हैं, हमारे जो अपच के कारण होती है, या हमारा मोटापा जो है नियंत्रण से बाहर रहता है। हम जितनी भी कोशिशें कर लें, हम हमारी डाइट का ध्यान रख लें, हम हमारे खाने पीना का ध्यान रख लें, हम मांसाहार छोड़ दें, फिर भी जो मोटापा है नियंत्रण में नहीं आता है। वो क्यों? हमारे बृहस्पति के खराब होने के कारण। और जो लोग पुखराज धारण करते हैं उनको भी कई बार जो है पुखराज सूट नहीं होता है, जिसके कारण मोटापा जो है धीरे-धीरे बढ़ने लगता है। तो इन सभी परेशानियों से बचने के लिए एक बहुत छोटा सा उपाय है।
हर बृहस्पतिवार को अगर केले का दान करते हैं तो मोटापा जो है आपको धीरे धीरे समाप्त होने लगेगा। वहीं आपको बृहस्पति की ओर से जो अशुभता प्राप्त हो रही है वो भी समाप्त होने लगेगी। अब केले कहाँ दान करें? केले आप किसी को भी दान कर सकते हैं, मंदिर में दान कर सकते हैं, गरीबों में दान कर सकते हैं, क्षमता अनुसार केले दान करें। इसके अलावा ग्रहों के अशुभ प्रभाव से व्यक्ति मोटा तो जहाँ होता है उसे रोग, मानसिक चिंताएँ और शर्मिंदगी समाज में बार-बार झेलनी पड़ती है, उन पे इल्ज़ाम लगते हैं, लोग उनसे झगड़ा करने के लिए आतुर रहते हैं। कई बार उनके कारण जो है आ, जो उनके आसपास के व्यक्ति होते हैं बिना वजह ही उनसे जलन कर कर उनसे जो है दुश्मनी मोल ले लेते हैं। यानी कि जो व्यक्ति बृहस्पति से ग्रस्त होगा वो कुछ नहीं भी करेगा तो भी उनके आसपास कुछ ऐसे लोग इकट्ठे हो जाएँगे जो कि उनसे बेवजह लड़ाई करेंगे, उनसे बेवजह जलन करेंगे तथा उस जलन के कारण वो जो है दुश्मनी उनसे मोल लेकर उनको जीवन भर परेशान करते हैं। मोटापा जहाँ आपका बढ़ने लगेगा आपके शत्रु भी बढ़ेंगे तथा यही बृहस्पति का खराब होने पर कभी भी आपके जो जीवन में है गुरुओं का प्यार आपको कभी नहीं प्राप्त होगा। आपके जो गुरु आपके टीचर्स होंगे, आप कहीं पर कोई चीज़ सीखने जाएँगे वहाँ पर भी जो है आपको उतना प्यार नहीं मिल पाएगा जो आपको मिलना चाहिए। अगर आप मंगल, शनि, राहु और केतु से आप जो प्रबल योग आपके बनाते हैं ये, यानी कि अगर आपके कुंडली में मंगल, शनि, राहु और केतु बहुत अच्छे हैं तो शरीर सदा आपका दुबला पतला चेहरा रहेगा। यानी कि जो व्यक्ति इन ग्रहों के प्रभाव में रहते हैं वो जितना मर्जी खाना खा लें, वो जितना मर्जी जंक फूड ले लें, उन पर मोटापा कम ही चढ़ता है या चढ़ता ही नहीं है, वो हमेशा दुबले पतले ही जीवन भर देखे जाते हैं। वहीं पर अगर हम देखें कि मेष, वृष, मकर, कर्क, वृश्चिक, तुला और मीन राशि के जातक जो हैं इन्हें मोटापा अधिकतर देखने को मिलता है। ये सामाजिक गणना है तो ये जो है आपके ग्रहों पर निर्भर करती है। जन्म कुंडली के अनुसार भी मोटापा घटता या बढ़ता है। अब कई लोग जो हैं इस बारे में सहमत नहीं होंगे, कई जो होंगे सहमत होंगे। तो जो सहमत हैं उनके लिए क्या दान करना है, जैसे केला दान कर दिया आपने, क्षमता अनुसार अगर चांदी के ग्लास का प्रयोग कर सकते हैं तो चांदी के ग्लास का प्रयोग करें सदैव पानी पीने के लिए। नहीं कर सकते हैं तो स्टील के बर्तन का प्रयोग ना करते हुए कांच का एक ऐसा ग्लास रखें जो क्लियर पारदर्शी हो। वो जो ग्लास होगा उसी में आप पानी पीजिए तो केतु के प्रभाव से भी जो है आपका मोटापा धीरे धीरे घटने लगेगा। सफ़ेद चंदन को अपने गले पर अगर प्रतिदिन लगाते हैं तो इससे भी बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलते हैं। प्रतिदिन सुबह सूरज को रोली मिलाकर जल अर्पित करते हैं तो ये भी बहुत ज़्यादा सटीक उपाय है आपके मोटापे को कम करने का। साथ ही साथ जो है आप अपने भोजन पे भी ध्यान दें, ऐसा ना हो कि आप सिर्फ ज्योतिषी उपाय करते रहें और कहें कि हम जो है मोटापा हमारा बहुत जल्दी समाप्त हो जाएगा। वहीं हर गुरुवार शिव जी को अगर बेसन के लड्डुओं का भोग लगाते हैं तो इस उपाय से गुरु ग्रह के जितने दोष हैं वो समाप्त होते हैं। कन्याओं को विशेषकर जो है लाभ प्राप्त होता है। विवाह अगर गुरु के कारण रुकता है, मोटापे के कारण रुकता है, विवाह बाधा बहुत चल रही है, तो आप जो है ये उपाय करें, आपको बहुत जल्दी जो है इसके रिजल्ट्स मिलने लगेंगे। गुरुवार को गुरु ग्रह के व्रत रख सकते हैं, पीले कपड़े पहन सकते हैं, बिना नमक का भोजन खाएं, भोजन में पीले रंग का पकवान जैसे बेसन के लड्डू, आम, केले आदि शामिल कर लें तो इससे भी बहुत जल्दी प्रभाव जो है देखने को मिलने लगता है। अपने गुरुओं की सेवा करें, सेवा ना कर सकें तो अपने मन में उनके लिए सदैव आदर रखें, कभी भी अपने मन में उनके लिए कोई गलत धारणा या गलत बात ना लाएं। गुरु बृहस्पति की प्रतिमा या फोटो पर पीले कपड़े पर जो विराजित करके पूजा कर सकते हैं। पूजा में केसरिया चंदन, पीले चावल, पीले फूल, प्रसाद और पीले पकवान या फल चढ़ा सकते हैं। इसके अलावा अगर इनमें से कोई भी कार्य नहीं कर सकते हैं तो एक सटीक उपाय आप सभी के लिए, जो किन्हीं वजहों से दान नहीं कर सकते हैं, किन्हीं वजहों से पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं, किन्हीं वजहों से जो है घर से बाहर नहीं जा सकते हैं, तो गुरु मंत्र का जाप करें। बीज मंत्र जो होता है ओम ब्रह्म बृहस्पताय नमः, ओम ब्रह्म बृहस्पताय नमः, ये जो जाप है मन ही मन करें आप, आ, मुख से जो है शब्द ना निकालें, मन ही मन इसका उच्चारण करें, तो ये करने से भी आपको जो है बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलने लगेंगे। आध्यात्म की तरफ आपका जो है ध्यान जाने लगेगा, गलत चीज़ों से जो है आप बचने लगेंगे, गलत व्यक्तियों से बचने लगेंगे। तो समाज में जो बार-बार शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है या बार-बार आपको लगता है लोग बेवजह झगड़ा करते हैं, बेवजह आपको परेशान करते हैं या लोग कहीं ना कहीं आपके दुख का कारण बन रहे हैं, वो सब जो है आपके आसपास से धीरे-धीरे हटने लगेंगे। घर में मान सम्मान आपका बढ़ने लगेगा। मोटापे के कारण अगर शर्मिंदगी हो रही है तो वो भी घटने लगेगी। गुरु ग्रह के कारण आपके अंदर जो है शिक्षा का भी जो स्तर है वो उच्चता लेने लगेगा। वहीं समाज में जो है आपको एक बहुत अच्छा औहदा प्राप्त होने लगेगा, लोग आपकी इज्जत करने लगेंगे। तो गुरु ग्रह जहाँ एक और आपको बहुत शुभता भी देता है, वहीं कहीं ना कहीं आपके दुख का कारण भी बनता है। ज्योतिष में जो है अगर हम इन सभी चीज़ों को देखने लगे या समझने लगे कि हमारे जीवन में जो दुख का कारण है, किन वजहों से हम गौर करने लगे उन चीज़ों पे, तो हम अपने आप ही जो है अपनी समस्याओं का निदान बिना किसी ज्योतिष के या बिना किसी और व्यक्ति के आसानी से कर सकते हैं। सिर्फ आपको क्या करना है, आप अपने ऊपर ध्यान दें, दिनचर्या पे ध्यान दें कि क्या जो चीज़ है बार-बार आपके साथ होती है, किन वजहों से बार-बार कष्ट होता है या किन वजहों के कारण आपके साथ जो है दुर्घटनाएं घटती हैं। अगर आप धीरे-धीरे उनकी खोज करने लगेंगे तो अपने आप में ही जो है आप समस्याओं का निदान करने लगेंगे। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।